हेलो गाइस, आइए आज हम तुमको कॉलरदार लेडीज़ suit ki silai बताएंगे। Full full ladies suit ki silai कॉलरदार किस प्रकार करते हैं, इसकी फुल जानकारी हम आपको देंगे। ये हमारा कपड़ा है, इसमें पहले हम जोड़ लगा लेंगे। इस प्रकार से हम जोड़ लगा लेते हैं और इस पे आप सिलाई ना लगाएं तब भी चलेगा, फ़िलहाल लगा लो, कोई बात नहीं होता है। अब इसमें हम, ये हमारा बकरम है, मैंने पहले से ही गले की डिज़ाइन बना ली है। इस प्रकार से इसको हम रख करके कपड़े पे इस प्रकार से डिज़ाइन बना लेंगे। अब ये सामने का गला बनकर तैयार हो चुका है। अब इसका दबाव हम इस प्रकार से कट कर देंगे। अब इसमें बीच में हमने गुटका उठा लिया है। अब हम सूट का सामने का पल्ला उठाएंगे, क्योंकि बैक पल्ला में हमारी कॉलर पड़ेगी, तो हम सामने के पल्ला में ही इसको इस प्रकार से बीचों बीच में रख लेंगे और इस हिसाब से सिलाई से रोक देंगे, जिससे हमारा बकरम इधर उधर ना भगे। अब इसके बाद में हम इस पे इस प्रकार से सिलाई लगा लेंगे। ये हमारा निशान लगा हुआ है, इसी हिसाब से निशान पे हमें सिलाई लगा लेना है। अब इसको हम कट कर लेंगे। सिलाई से दो सूत दूर हटकर ही काटना है हमें, इस हिसाब से सिलाई ना कटने पाए। अब हम गुटका उठा लेंगे इसमें, इस हिसाब से सिलाई ना कटने पाए और गुटका भी हमारे इस हिसाब से लग जाने चाहिए। अब ये हम सिलाई खोल लेंगे। अब इसको हम पलट लेंगे इस प्रकार से और इस पे हम सिलाई लगा देंगे। आप हल्की तुरपाईदार भी बना सकते हैं। इसका दबाव बहुत अच्छी तरीके से हमें अपनी तरफ पलटना है, उल्टे की तरफ।
ये हमारी सिलाई हो चुकी है। अब इसमें हम डबल सिलाई लगा लेंगे। अगर तुरपाईदार बनाना है तो आपको डबल नहीं लगाना पड़ेगा, सिंगल से ही। अब ये हमारी डबल सिलाई हो चुकी है। इस प्रकार से हमारा सामने का गला बनकर तैयार हो जाएगा। अब हम बैक पल्ला में इसको ज्वाइंट करेंगे इस प्रकार से। इस हिसाब से हम इसमें भी सिलाई लगा लिया है। अब इसमें डबल हम कर लेंगे। कंधे की हमेशा डबल ही सिलाई ठीक रहती है। ये डबल सिलाई हो चुका है। अब हम आस्तीन के बारे में बताएंगे। इसमें बीच में गुटका पहले हम लगा लेते हैं और इसको हम एक इंची इस प्रकार से डाउन कर लेंगे, क्योंकि ये कॉलरदार हमारा गला है, इसको हम सही कर लेते हैं। एक डेढ़ इंची इस प्रकार से गले को डाउन कर लेंगे हम। अब बीच में गुटका उठा लेंगे इस प्रकार से, इसमें हमारी कॉलर लगेगी। इसके बारे में भी अभी बताएंगे हम। पहले हम आस्तीन को बना लेते हैं। इसमें हमारी किनारी है आस्तीन में, इसको डबल फोल्ड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिसमें किनारी ना हो तो आप डबल फोल्ड कर सकते हैं, यानी डबल दोबारा फोल्ड कर सकते हैं। इसमें किनारी है, इसमें कोई ज़रूरत नहीं है रेशा निकलने की, इसीलिए हम इसको सिंगल ही सिलाई लगा रहे हैं। अब ये हमारी सिलाई हो चुकी है। अब आस्तीन को हम चढ़ा लेंगे उसी सूट में जो हमने अभी बनाकर दिखाया है। इसमें हम आस्तीन इस प्रकार से पहले नाप लेंगे और इसके बाद में चढ़ाएंगे। कम ज़्यादा होने की चांसेस रहते हैं, इसी कारण से नाप लेना ही ज़रूरी है।
अब ये हमारी आस्तीनें चढ़ चुकी हैं। अब इसकी साइड हम साइड की सिलाई लगाएंगे। इस प्रकार से इसको फोल्ड कर लेंगे हम और जहाँ से हमारा गुटका लगा हुआ है इसको बराबर आस्तीन से कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा गुटका लगा हुआ है, यहाँ से हम इस प्रकार से सिलाई लगा लेंगे आस्तीन को मिला करके, क्योंकि आस्तीन की हमारी जो है सिलाई अल्टर ना होने पाए। अब इस हिसाब से हम इसको जो हमारी मार्किंग लगी इसी हिसाब से हमको सिलाई लगा लेना, क्योंकि डेढ़ इंची हमारा ये दबाव इसमें है। इसी प्रकार से यहाँ पे हम मोहरी जितनी भी रखना चाहते हैं, चार साढ़े चार, हम तो चार रखेंगे। इस प्रकार से हम सिलाई लगा लेंगे। अब हम दूसरी तरफ वाली आस्तीन इस प्रकार से सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर भी चार इंच का इस प्रकार से निशान लगा लेंगे और यहाँ से सिलाई डेढ़ इंची, यहाँ पे एक इंची और यहाँ पे बराबर कर लेंगे हम और इस प्रकार से हम सिलाई लगाएंगे। जितना उधर साइड का हमने मार्जिन यहाँ पे छोड़ा था डेढ़ इंची का, उसी हिसाब से हम इस हिसाब से छोड़ देंगे डेढ़ इंची और इसी हिसाब से नीचे हमारा गुटका लगा होगा साढ़े तेरह इंच का, वहाँ तक का हमें इस प्रकार से यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे जितनी भी हमारी हिप हो, और इस हिसाब से हम सिलाई लगा लेंगे। अब इसको हम नाप कर दिखाते हैं। ये हमारा सोलह इंच यहाँ पे है और साढ़े चौदह यहाँ पे है और सोलह यहाँ पे है। इसी प्रकार से आप नाप लें। दोबारा इसमें सिलाई आप लगा सकते हैं और लगाना पड़ेगा ही, फिलहाल हम इसके बारे में बाद में बताएंगे हम। अब ये दोबारा हम सिलाई लगा लेते हैं इस प्रकार से, जिससे हमारा सूट की दिक्कत ना हो।
अब ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब इसके हम दावन यानी चाक मोड़ेंगे। इस हिसाब से एक इंची के हिसाब से मोड़ना है हमें, ये निशान लगा हुआ है। इसी के हिसाब से बिल्कुल हमें इस हिसाब से पलट करके आप बारीकी हल्की भी मोड़ सकते हैं, जितनी भी आप रखना चाहें उतनी मोड़ सकते हैं। इस प्रकार से हम।
अब हम आपको कॉलर के बारे में बताएंगे किस प्रकार से कॉलर चढ़ाया जाता है सूट में। ये हमारी बनकर गला तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे ये हमारी कॉलर है, मैंने पहले से चिपका रखा है, आप नहीं चिपकाने वाला भी बना सकते हैं। अब ये हमारा कपड़ा है, पहले इसकी किनारी इस प्रकार से हम मोड़ लेंगे साइड की। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब यहाँ पे हम इस प्रकार से कपड़े पे रख लेंगे। इसका पहले दबाव काट लेते हैं। अब यहाँ से हम टाँकी बांध लेंगे और इस हिसाब से बकरम के नीचे नीचे हमें इस प्रकार से सिलाई लगा लेना है। ये हमारी सिलाई लग चुकी है। अब इसको हम दबाव काट लेंगे इस प्रकार से और इधर का भी हम दबाव काटेंगे, लमसम एक चाप रख लेंगे। ये हमारा दबाव हो चुका है, इसको पलट लेंगे। अब इसमें हम बीच में इस प्रकार से निशान लगा लेंगे, बीचों बीच में लगाना है हमें, जिस हिसाब से हमने सूट में लगाया हुआ था। अब हम आपको कॉलर चढ़ाने के बारे में बताते हैं। तो इसमें भी इस प्रकार से गुटका हम बीच में उठा लेंगे और ये वाला कॉलर वाला गुटका जो बीच में उठा हुआ है इसको इस प्रकार से रख लेंगे और इसको इस हिसाब से हम सिलाई लगा लेंगे। ये हमारा आधा कॉलर चढ़ चुका है। अब इसको हम बराबर कर लेंगे इस प्रकार से। बराबर करने के बाद में हम इसको इस हिसाब से रख लेंगे और रखने के बाद में यहाँ से सिलाई लगा लेंगे। बिल्कुल बराबर लगाना है। इस हिसाब से इसको सिलाई यहाँ पे हम उतार देंगे। अब ये हमारी कॉलर कच्ची हो चुकी है, अब इसको हम पक्की करेंगे। अब इस हिसाब से इसको हम यहाँ से सिलाई का रखेंगे और इस हिसाब से इसको हम पक्की कर लेते हैं। ये हमारी कॉलर पक्की हो चुकी है। इसी प्रकार से आप कॉलरदार suit ki silai सीख सकते हैं और बना भी सकते हैं। अब हम आपको दिखाते हैं किस प्रकार से ये हमारा कॉलर बनकर, कॉलरदार सूट बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसके बारे में आपको और बताते हैं थोड़ा। इसमें हम प्रेस लगाएंगे तो और अच्छा भी ये जो हमारी सिकुड़न थोड़ी है ये सब साफ़ हो जाएगी। अब इस प्रकार से बैक में आपको दिखेगा। अब इसके बाद में हम इसमें लैस लगाएंगे। लैस के बारे में भी बता देते हैं।
अब ये हमारी लेस है, इसमें हमें नीचे सूट में दामन में लगाना है, तो हम आपको बता देते हैं किस प्रकार से लगाना है। हालांकि आप लगा भी सकते हैं, ये हमारा सूट है, आप नीचे की तरफ भी निकाल कर लगा सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल हम बराबर लगाएंगे। इसको इस हिसाब से मोड़ लेंगे हम बराबर सूट। आप यहाँ से भी लगा सकते हैं, यहाँ से, लेकिन फ़िलहाल हमने लंबाई को बराबर काट लिया था, फ़िलहाल बराबर ही ये रखेंगे। और इस पे हम इस प्रकार से लेस की सिलाई कर लेंगे। अब ये हमारा सूट बिल्कुल बनकर कंप्लीट हो चुका है। इसी प्रकार से आप कॉलरदार सूट बना सकते हैं। धन्यवाद।